Hello, good morning sir. इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि tally prime में जो वाउचर्स क्रिएशंस का जो था उसमें ऑपरेशनल फंक्शनैलिटी टैली ने क्या चेंज किया है टैली ERP 9 से, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले हम टैली ERP 9 में देखते हैं कि टैली ERP 9 में कैसा था। कि टैली ERP 9 में क्या था कि हमें ना ट्रांजैक्शन जो गेटवे ऑफ टैली में ये जो ट्रांजैक्शन वाला जो सेक्शन है उसमें इस तरह से हमें अलग-अलग ऑप्शन मिलते थे, accounting vouchers, inventory vouchers, order vouchers. और फिर अकाउंटिंग वाउचर्स में हम जाते थे तो यहाँ पे सेल्स का बटन था, फिर परचेज का बटन था, इस तरह से बटन थे, ठीक है। और हम इन्वेंट्री वाउचर्स में जाते थे तो इस तरह से उसके डिलीवरी नोट, रिसीप्ट नोट, ऐसे बटन्स थे, ऐसे ऑप्शंस थे वाउचर एंट्री के। और ऑर्डर वाउचर्स में हम जाते थे तो हमें ये यहाँ पे ऑर्डर वाउचर्स के एंट्री करने के बटन एक्टिवेट होते थे, ऑप्शन मिलते थे। तो अब इसमें क्या किया है टैली में, tally prime में, tally prime में आ, सब कुछ एक ही ऑप्शन में डाल दिया है। यानी अब ट्रांजैक्शन में आपको तीन अलग-अलग ऑप्शन नहीं मिलेंगे, accounting voucher, inventory voucher, order vouchers, ऐसे ऑप्शन नहीं मिलेंगे। आपको एक सिंगल ऑप्शन मिलेगा वाउचर्स, आपको उसमें ही जाना है। अब वाउचर्स में चले गए तो ये आ, एक ही ऑप्शन में आपको यहाँ पे सारे बटन यहाँ पे राइट साइड में आ जाते हैं, ठीक है। तो देखिए जैसे जो की वही है, F eight for sales, F nine for purchase, ठीक है, F five for payment, वो सब सेम ही है, ठीक है। बट थोड़ा बहुत चेंज किया है, वो मैं आपको बताता हूँ क्या चेंज हुआ है। तो आपको एक ही ऑप्शन है, सबसे पहले तो वाउचर्स, उसमें जाना है और उसके बाद यहाँ पे ये बटन्स मिल जाएंगे आपको। अब जैसे यहाँ पे ये है सेल्स है, परचेज है, ठीक है। अब अब यहाँ पे देखिए कि जैसे ये जो सेल्स है, सेल्स वाला जो बटन है उसमें यहाँ पे राइट साइड में एक छोटा सा एरो है। अब उस एरो को क्लिक करोगे तो आपको दूसरे तीन बटन एक्टिवेट होते हैं, sales, delivery note, sales order. तो इस तरह से उसको चेंज किया है, ठीक है, कि अगर सेल्स ऑर्डर भी बनाना है तो आपको वाउचर्स में ही जाना है, बट यहाँ पे जब आप वो जो सेल्स वाला बटन जो है उसको यहाँ पे एरो को क्लिक करोगे तो आपको उसका वो सेल्स ऑर्डर का बटन डिस्प्ले होगा, ठीक है। उसका शॉर्ट की क्या है वो भी आपको पता चलेगा, भाई जैसे कंट्रोल एफ एट है, ठीक है, या तो आप शॉर्ट की प्रेस करके उस वाउचर को ओपन कर सकते हो एंट्री करने के लिए, या तो उस बटन को क्लिक करके आप ओपन कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक इस तरह से चेंज किया गया है tally prime में। अच्छा, अब सबसे पहले देखिए कि यहाँ पे ये जो सेल्स ऑर्डर है ये बटन मेरा इनएक्टिव है, वो एक्टिव नहीं है, तो वो कैसे एक्टिव होता है, कैसे एक्टिव होगा tally prime में। जैसे ये डिलीवरी नोट है वो भी इनएक्टिव है, तो वो कैसे एक्टिव होगा tally prime में। अब जैसे आपको पता हो कि टैली ई आर पी नाइन में क्या था कि हम एफ इलेवन में जाते थे और अगर मुझे सेल्स ऑर्डर को अनेबल करना था तो मैं इन्वेंट्री फीचर्स में जाके पहले उस कंपनी में उस फीचर को यस करता था, ठीक है, अनेबल सेल्स ऑर्डर प्रोसेसिंग को। फिर उसके बाद वो मुझे ऑर्डर वाउचर्स में वो बटन मेरा एक्टिवेट करता था, ठीक है, ऑल्टर एफ फाइव ये सेल्स ऑर्डर ये बटन, और मैं सेल्स ऑर्डर का एंट्री कर सकता था। बट tally prime में क्या हुआ है कि जैसे मैंने आपको पहले के वीडियो में भी बताया है कि जो एफ इलेवन जो फीच की प्रेस करके हमें जो अलग-अलग ऑप्शन मिलते थे उसको बहुत ही सिंपल बना दिया है, ठीक है। कुछ चीज़ें वो आ, उसके कुछ दूसरे ऑप्शन यस करने के साथ ही वो उस फीचर्स को बाय डिफ़ॉल्ट अनेबल कर देता है। तो अब ये tally prime में कोई ऐसा अगर सपोज ऐसा नहीं है कि मैं एफ इलेवन की प्रेस करूँगा तो यहाँ पे मुझे कहीं पे अनेबल सेल्स ऑर्डर करके ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, या अनेबल डिलीवरी नॉट करके मुझे कोई ऑप्शन मिलेगा, या अनेबल ट्रैकिंग नंबर वाला ऑप्शन मुझे मिलेगा। तो मुझे पहले वो यस करना है तो वो बटन एक्टिवेट होगा या वो वाउचर एक्टिवेट होगा, वो फीचर्स एक्टिवेट होगा, ठीक है। ऐसा नहीं है। tally prime में क्या है कि ये करने के लिए जैसे मैं अकाउंटिंग वाउच ये सॉरी ट्रांजैक्शन में मैं वाउचर्स में गया, अब मेरा यहाँ पे मेरा सेल्स ऑर्डर एक्टिवेट नहीं है, ठीक है। अब मुझे ये सेल्स ऑर्डर को अनेबल करना है तो इसको मैं कैसे करूँ, ठीक है। तो क्या करना है आपको, यहाँ पे देखिए एक बटन है अदर वाउचर्स, आपको उसको क्लिक करना है। अदर वाउचर्स में जब आप क्लिक करोगे उसके बाद आपको शो इनएक्टिव को क्लिक करना है। जब आप शो इनएक्टिव को क्लिक करोगे तो जो दूसरे इनएक्टिव वाउचर्स है जो किसी फीचर्स के ऊपर डिपेंड थे टैली ई आर पी नाइन में, वो फीचर्स हमें यस करना था, तो उसको tally prime में बहुत सिंपल कर दिया कि मैंने tally prime में ये जो एफ टेन करके जो बटन है अदर वाउचर उसको क्लिक किया, फिर उसके बाद मैंने शो इनएक्टिव को क्लिक पे क्लिक किया, एंटर प्रेस किया, और उसके बाद यहाँ पे जैसे देखिए ऑर्डर वाउचर्स में मैंने ये सेल्स ऑर्डर, ठीक है, कंट्रोल एफ एट, ठीक है ना, ये सेल्स ऑर्डर को मैंने एंटर किया, ठीक है। तो अब मुझे ये tally prime में मुझे ये ऑप्शन आ रहा है कि भाई you need to activate the sales order voucher type, activate now, yes और नो, और मैं यस कर रहा हूँ। तो क्या होगा कि अब वो फीचर्स भी अनेबल हो जाएगा, जो हमें टैली ई आर पी 9 में एफ इलेवन इन्वेंट्री फीचर्स में जाके पहले वो फीचर यस करना पड़ता था, बट tally prime में उसको सिंपल कर दिया कि मैंने अदर्स वाउचर्स में मैं गया, ठीक है, सो इनएक्टिव में मैं गया, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने वो सेल्स ऑर्डर को एंटर करके उसको यस कर दिया, तो मेरा वो फीचर्स भी यस हो गया और मेरा वो बटन भी एक्टिवेट हो गया। अब मैं यहाँ पे ये एरो क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है, और उसके बाद ये मेरा ये सॉरी ये मेरा सेल्स ऑर्डर ऑलरेडी ओपन है, इसके लिए वो मुझे डिसेबल दिखा रहा है। अब मैं यहाँ पे ये सेल्स में गया, ठीक है, अब ये बटन को मैं यहाँ पे राइट में क्लिक कर रहा हूँ तो मेरा ये सेल्स ऑर्डर का बटन ये एक्टिवेट हो गया, ठीक है, और ये मेरा सेल्स ऑर्डर का वाउचर ओपन हो गया। इसी तरह से मतलब आप दूसरे वाउचर्स जो आपको अनेबल करने हैं वो आपको इस तरह से करने पड़ेंगे tally prime में। अब जैसे हम एक दूसरा देख लेते हैं कि डिलीवरी नोट। अब जैसे यहाँ पे सेल्स में मैं जा रहा हूँ तो मेरा ये जो डिलीवरी नोट डिसेबल है, अब उसको मैं कैसे अनेबल करूँगा, सेम चीज़ रिपीट करना है। अदर वाउचर्स में गया मैं, सो इनएक्टिव में गया, ठीक है, अब यहाँ पे इन्वेंट्री वाउचर्स में ये डिलीवरी नोट है, मैंने उसको एंटर किया, tally prime में मुझे मैसेज आएगा कि भाई ये डिलीवरी नोट का फीचर्स आपको यस करना है, ठीक है, मैंने यस कर दिया तो वो मेरा फीचर भी यस हो गया कंपनी के अंदर और मेरा डिलीवरी नोट का वाउचर भी ओपन हो गया। अब यहाँ पे मैं जब ये एरो की को क्लिक क्लिक करता हूँ सेल्स वाले, तो यहाँ पे मुझे तीन ऑप्शन मिल गए, सेल्स, सेल्स ऑर्डर और डिलीवरी नोट। डिलीवरी नोट इसलिए मेरा डिसेबल है क्योंकि मेरा delivery note voucher already open है इसलिए। तो इस तरह से हम लोग वाउचर्स का जो भी फंक्शनैलिटी चेंज हुआ है वो tally prime में इस तरह से डिज़ाइन किया गया है। अब जैसे मान लीजिए एक दूसरी चीज़ मुझे आपको बतानी है कि जैसे हमें हम लोग क्या करते थे कि कभी-कभी हम लोग ना मल्टीपल वाउचर टाइप क्रिएट करते हैं। जैसे अभी पेमेंट के अंदर हम मल्टीपल वाउचर हम क्रिएट करते थे, कभी बैंक पेमेंट या अगर हमारा अलग-अलग बैंक बुक है तो भी H D F C bank payment, Kotak bank payment, S B I bank payment, ऐसे हम मल्टीपल वाउचर टाइप क्रिएट करते थे, ठीक है ना। तो उसके लिए हम पहले टैली ई आर पी 9 में क्या था कि भाई हम मास्टर्स में जाके वाउचर टाइप में जाके क्रिएट कर सकते थे। वो इसमें भी है कि भाई हम tally prime में यहाँ पे मास्टर्स में क्रिएट में जाके वाउचर्स टाइप में जाके क्रिएट कर सकते हैं। बट और उसको सिंप्लीफाई किया है कि अगर आप वाउचर्स में हो, ट्रांजेक्शन्स के अंदर वाउचर्स में हो और यहाँ से ही आपको नए वाउचर टाइप बनाने हैं तो आप बना सकते हो। अब जैसे मुझे पेमेंट में बनाना है, ठीक है ना, तो अभी जैसे मेरा ये जो पेमेंट है, ठीक है, मैं पेमेंट क्लिक करता हूँ तो इसमें अभी मेरा दो वाउचर टाइप आ रहा है, एक बैंक पेमेंट और एक पेमेंट। अच्छा, अब मुझे क्या करना है कि आ, मुझे क्रीऐट करना है नया voucher type H D F C bank payment, Kotak bank payment, तो कैसे कर पाऊंगा, ठीक है। या तो आ, ये मैं आ, मैं आपको पहले रिसिप्ट से बताता हूँ कि चलो मैं मुझे ये मेरा रिसिप्ट है, तो रिसिप्ट में मैं गया, ठीक है, ये रिसिप्ट मेरा है, ठीक है। अब रिसिप्ट में मेरे को मल्टीपल रिसिप्ट के भाई Kotak receipt, Kotak bank receipt, H D F C bank receipt ऐसे बनाने हैं, ठीक है ना। तो आ, कैसे मैं बना पाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे मेरा ऑलरेडी एक ही रिसिप्ट का वाउचर है जो बाय डिफॉल्ट टैली में आता है वो। तो क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मुझे अदर्स वाउचर्स में जाना पड़ेगा और अदर्स वाउचर्स में जाके यहाँ पे जो ऊपर ऑप्शन है क्रिएट में, वो क्रिएट में जाना पड़ेगा। अदर अदर्स वाउचर्स में जाने के बाद मैं क्रिएट में जाके यहाँ से वो पहले क्रिएट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैंने क्रिएट किया H D F C bank receipt और यहाँ पे मैंने उसको डाल दिया रिसिप्ट में। तो ये मेरा नया वाउचर टाइप क्रीऐट हो गया। ये मैंने आपको दिखाया कि किस तरह से आप ट्रांजैक्शन के अंदर जो वाउचर वाला ऑप्शन है वहां से जाके आप किस तरह से नया वाउचर टाइप क्रीऐट कर सकते हो, ठीक है। अब दूसरा, अभी जैसे अभी रिसिप्ट में मैं जा रहा हूँ एफ सिक्स, ठीक है, तो अब यहाँ पे मुझे वो दिखा रहा है H D F C bank receipt और रिसिप्ट, ठीक है, और यहाँ पे ऊपर ऑप्शन भी दे रहा है क्रिएट। तो अब मुझे कोई दूसरा भी बनाना है तो फिर मुझे अदर्स वाउचर्स वाले ऑप्शन में जाने की जरूरत नहीं है, मैं यहीं से ही क्रिएट करूंगा, ठीक है, और मैं लिखूंगा कोटक बैंक रिसिप्ट, ठीक है, अंडर रिसिप्ट, ठीक है। तो ये मेरा नया वाउचर टाइप क्रिएट हो गया कोटक बैंक रिसिप्ट। तो tally prime में मैंने आपको बताया कि जो वाउचर टाइप का जो मतलब सॉरी वाउचर्स में से आप वाउचर टाइप कैसे क्रिएट कर सकते हो। आ, जैसे कुछ फीचर्स के ऊपर कुछ वाउचर्स अनेबल होते थे, जैसे सेल्स ऑर्डर के फीचर्स पे सेल्स ऑर्डर का वाउचर अनेबल होता था, परचेज ऑर्डर के फीचर्स पे परचेज ऑर्डर का वाउचर अनेबल होता था पुराने टैली ई आर पी नाइन में, ठीक है ना। तो वो चीज़ें tally prime में कैसे होगी, क्योंकि tally prime में एफ इलेवन के अंदर अब वो सारा ऑप्शन नहीं है कि enable sales order, enable purchase order, enable delivery note, receipt note, ठीक है ना। तो वो उसके वाउचर्स कैसे एक्टिव होंगे, तो उसके वाउचर्स एक्टिवेट करने के लिए आपको अदर वाउचर्स में जाना है और ये जो सो इनएक्टिव को क्लिक करना है और यहाँ से उसको जो भी आपको वाउचर अनेबल करना है उसको एंटर प्रेस करना है, तो वो वाउचर भी अनेबल हो जाएगा और वो फीचर्स भी अनेबल हो जाएगा। Thank you, thank you very much sir.